डोस्तों वैसे तो हर किसी का विचार होता है कि वो फरेंस से पढ़ाही करें, इसलिए कि इसका बहुत है रिजन से दोषतों पहले तो अगर आप इंडया पढ़ाही करते हैं, तो इंडया में कहीं ना, कई प्रॉबलम होता है अच्छा इंडूर्सिटी में एड्मिशन लेना यह पहले रीजन है दूसरा यह है दोस्तों आपने सुना हुआ है कहावाद घर के मुर्गे दालवर अगर अगर आप पढ़ाई करते हैं इंडिया से और कही बाद जॉब के लिए जाते हैं दोस्तों तो आपको उतना ज़्यादा तबज्व नहीं दिया जाता जितना कोई foreign country से पढ़ाया होगा ठीक है तो यही सब बज़य है लोग चाहते हैं कि वो foreign जाकर पढ़ाई करें दोसरी मतलबात यह है कि अगर आप foreign से पढ़ाई करते हैं और क्यों जाना चीए वह इसलिए कि अगर आप अपना local country में पढ़ाई करते हैं क्वार नहीं निकल पार है क्योंकि हमें आपना नहीं निकल पार होता है अगर हम बाहर जाते हैं तो बाहर का संस्कृति क्या है यह बाहर का खांपान कैसा है तो इन तमाम चीज के बारे में हम जान सकते हैं और सीख सकते हैं यह वजय है हर कोई चाहता है हर किसी का मेरा भी ड्रीम था कि मैं फॉरें जाके पढ़ाई करूं लेकिन उस टाइम मुझे ऐसा गाइडिंस नहीं मिल पाया था जैसे कि आज हम लोगों को गाइड कर रहे हैं कि वो किस तरह फॉरेंजर के पढ़ाई कर सकते हैं। हाला कि इस पे बहुत ज्यादा सतकता लेना पड़ेगा आपको जब भी आप प्लान करते हैं बाहर जाने का। लेकिन दोस्तों आपको कोई प्रकार का प्रोग्लेम होता है, कोई प्रकार सुधा होता है, इन टर्म्स प्रोसेसिंग तो आप मुझे कभी भी कॉंटेक्ट कर सकते हैं थ्रू माई वाट्सअब और इमेल। दोस्तों आज हम बात करेंगे अगर आपके मन में विचार होगा कि मुझे विदेश जाके पढ़ाई करना चाहता हूँ, इस तरह के अगर आपका माइंडसेट है, इस तरह के अगर सोच है, तो यह वीडियो आपके लिए बनता है दोस्तों, वीडियो को सुरू से आख्री तक जरूर देखिए, बिल्कु भी मिस मत किजिए एक सेकेंड भी, क्योंकि आज मैं आपको बहुत सारे पॉइंट्स बताने जा रहा हूँ, जो आपको विदेश जाने के लिए, विदेश में पढ़ाई करने के लिए, अगर आपके मन में सोच है, तो बहुत ज़्यदा हो सकता है, नमस्कार दोस्तों, मैं हो श्रकुमार साहू, और आज आप सब का स्वागत है, लावनिया, ग्लोबल केरे प्लानर पे, दोस्तों, वीडियो को बेगर स्किप मत कीजिएगा, और सुरु से आखितक जरूर देखेगा, यदि आपके ड्रीम है, कि आपको फरें पढ़ना चाहिए, तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, क्या करना च के पास जाना, क्यों जरूरी है, किसी वी इंवसिटिया और कॉलेज में एड्मिशन लेने के लिए विदेश में, दोस्तों, सबसे पहले में आपको बताऊंगा, कि आपको कैसे चुलना चाहिए, अगर आप सूचना है, कि मैं तो डिरेक्ली एड्मिशन कर सकता हूँ, कोई कॉलेज में, तो बिल्कुल मत कीजेगा, कभी भी आपको अगर फॉरेंग में पढ़ाई करना है, तो यू मस्ट गो थू एक कंसुल्टेंट, एड्यूकेशन कंसुल्टेंट, डिरेक्ली एड्मिशन मत लेना, दोस्तों, बहुत सारा रीजन है, इसके लिए मैं एक दूसरा जाना होता है, और वो कैसे जाना है, मैंने एक वीडियो बना दे, लिंक भी है, वो सामने दे दिया हो, आप देख लीजेगा, कि आपको कैसे चैन करना चाहिए, एड्यूकेशन के लिए है, अगर आप फरें में पढ़ना चाहते हैं, तो चार बातें जो है, आपको ध्यान एकिना चाहिए, क्योंकि उसे बहुत साए कंपनीज, बहुत सारे आते हैं, जहाँ पर आपको उनका इनवरसीटी, उनका क्वार्लें इन डिटल्स पताते हैं, र्योंपर आप उनसे जाके मुलाकात करके आप डेडिय्क जान सकते हैं, वहां जो भी डेलीगेट्स आते हैं चाहिए वह स्कूल से वो और कॉलेज से है। उनसे आप बात कर सकते हैं कि रियालेटी क्या है? इनिवसिटी क्या है? क्या ऐस्ट्रáक्ष्टट्रा क्या आप वहां से लेते हैं तो आपको बहुत आसानी हो जाता है उसके बाद आप घर आजाएगी घर आके फिर दूसरा जो चीज है बहुत महत्यों पूर्ण ना है वह है कि आपको कुई सा कंट्री जाना है उसके बाद उस प्लेश में कुई सा इनवर्षटीज हैं हूं पूर्जा चाहते हैं तो यह पहले आप गूगल में जाके सर्च कर लीजिए यह सब्सक्राइब को सर्च कीजिए जो आसानी से आपको विदेश भेज सके तो इस तरह के ट्रस्टेड के पास जाईए वो कैसे चुन सकते हैं वो भी गूगल में सर्च कीजिए गूगल पर सर्च करने के बाद उनका रेटिंग देखने के बाद जो बच्चे व शैन बातकर असान support के बात कर सकते हैं और आसान है आप कॉलेज के बारे में इंवेस्टिक वा जान सकते हैं साथी साथ जो consultant से आप जाना चाहते हैं उनके बारे में आप जान सकते हैं तिसरी मत उपन बाते हैं दोस्तों अगर आपने online में सब शिकर लिए कि कौन सा consultant के पास आप जा रहे हैं तो वहां पर आपको फायदा यह होगा अगर आप प्रॉपर ली जाये रहेंगे आप मन बना लिये रहेंगे कि मुझे इन्वस्टिटी में पढ़ना है तो उनसे भी उस college के बारे में थरोली समझ लीजिए उसके बाद आप admission process में आगे बढ़िए चब था जो main important है दोस्तों वो है भीजा processing मैं क्यों बोला था आपको कि आपको एक consultant के थ्रू ही जाना चीए वो इसलिए कि consultant को बहुत ज़्यादा idea रहता है कि process कैसा होता है भीजा process कैसा होता है application process कैसा होगा आपको जब यहां से जा जाना है तो यह सारे चीजें एक consultant को बहुत ज़्यादा पता रहता है आप से या फिर आप अगर गोल में सर्च करते हैं सब चीजें तो इन details में आपको नहीं मिल पाएगा जितना कि consultant आपको help कर सकता है दूसरी अच्छी बात यह है कि जब आप वहाँ चले जाएंगे अग आप ओवसीज यह फिर foreign study करना चाहते हैं तो अब दोस्तों क्या चीज नहीं करना चाहिए यह अब जानिए दोस्तों फरेंग जब पढ़ने जाते हैं तो यह बहुत जादा दोस्तों जब आप सोचते हैं कि आपको foreign जाना है पढ़ने के लिए तो दूस्तों वहां पर लेकिन कहीं न कहीं पता कभी नहीं चलता कि वहां का लोकल खर्चा क्या होंगे ठीक है तो यह चीजें आपको पहले जान लेना है और अगर यह सारे चीजे आप पूछने को अगर वह लोग आपको फीज मांग रहे हैं तो यहां पर आपको अपना पैसा करने का आपका पैसा कहीं न कहीं आप खो सकते हैं यहां लेकिन एक बात है कि consultant को आप जो वीजा का फीज हो देना होगा ठीक है दोस्तों तो यह बात आप ध्यान रखिएगा दूसरी मतफ़ना बात यह हैं कि जब भी आप कोई consultant के पास जाते है ambitions के लिए तो उनक से details में ले लीजिए और कभी भी कोई भी processing का पैसा उनको पे म प्रणाद कीजिए क्योंकि कहीं ने कहीं जो college के साथ में उनका टाइफ होता है और उनका जो जो शेरिंग है क्योंकि अगर आप बीना थ्यान रखिए दोस्तों तो दोस्तों यह था आज का मेरे content की अगर आप फॉरेंड पढ़ना चाहते हैं अगर वीजिए पढ़ना चाह आते हैं तो क्या-क्या बाते ध्यान रखना चाहिए मैं आपको details मताया फिर भी आपके मन में कोई प्रकार का दुविधा कोई प्रकार का questions कोई प्रकार का सोच संकोच है तो आप मुझे निशन दे नीचे में जो comment boxes में आपका question पूस सकते हैं मैं कोशिश करूँगा आपको आपका जवाब देने का आज के हमारा वीडियो कैसे लागा आपको comment ज़रू दीजेगा अगर आप पहले पार हमारा चैनल पाहें दोस्तों तो चैनल को subscribe और बेल आगा ज़रू दबा दीजे ताकि इसी प्रकार का वीडियो आपको हर्दम मिलता रहे मैं एक नया topic के साथ फ करिछ कर दोस्तों कर आपको हर्दम मिलता आपको पहले मैं एक आपको हर्दम मां एकत।